स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का M Techno चैनल में और आज की जो वीडियो रहेगी फ्रेंड्स वो screper से संबंधित रहेगी, यानी कि screper से संबंधित जो मल्टी पॉइंट्स क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, या गवर्नमेंट एग्जाम हो गया या अप्रेंटिस एग्जाम हो गया या फिर किसी प्राइवेट कंपनी में इंटरव्यू के दौरान कोई एग्जाम क्वेश्चन पूछ लेता है screper से संबंधित, तो उससे रिलेटिव वीडियो रहेगी, फुल डिटेल के साथ रहेगी। और थ्योरी और थ्योरी की वीडियो फ्रेंड्स screper से संबंधित जो थ्योरी की वीडियो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स जो ये screper होता है इसका जो प्रयोग होता है वो सरफेस को अधिक शुद्धता में बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, यानी कि किसी भी मेटल में हमें अधिक शुद्धता में अगर कोई सरफेस चाहिए तो उसके लिए हम screper का यूज़ करते हैं, यानी कि टूल के द्वारा हम इस cutting tool से, screper जो एक cutting tool है इससे हाई स्पॉट को हटाया जाता है, जिससे जिसको कि हम इस पर स्क्रैपिंग कहते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया screper किस धातु के बनाए जाते हैं, तो थ्योरी में मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है कि what metal are scraper made of. तो screper हमेशा टूल स्टील के बनाए जाते हैं या फिर घिसी हुई फाइल से, यानी कि टूल स्टील की ही फाइल बनाई जाती है, तो screper भी टूल स्टील के बनाए जाते हैं। तो इसमें करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन है B I S B I S के अनुसार, यानी कि भारतीय स्टैंडर्ड के अनुसार स्क्रैपिंग अलाउंस कितना रखा जाता है। तो जो स्क्रैपिंग अलाउंस है वो कितना रखा जाता है, how much is the scraping allowance keep according to B I S, यानी कि स्क्रैपिंग अलाउंस कितना रखा जाएगा भारतीय स्टैंडर्ड के अनुसार, तो स्क्रैपिंग अलाउंस रखा जाता है पॉइंट वन एम एम से पॉइंट फोर एम एम तक, यानी कि ऑप्शन ए इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा है किस की स्क्रैपिंग की जा सकती है, यानी किस मेटल यानी किस पार्ट पे स्क्रैपिंग की जा सकती है, व्हाट कैन बी स्क्रैप्ड, यानी कि ऑप्शन में दिए गए ऑप्शनों में से किसकी स्क्रैपिंग की जा सकती है। क्या नर्लिंग पार्ट की ऑपरेशन स्क्रैपिंग की जा सकती है, या थ्रेडिंग पार्ट की की जा सकती है, या बुश बियरिंग पार्ट की की जा सकती है, इनमें से कोई नहीं। तो बुश बियरिंग पार्ट की हमेशा थ्रेडिंग स्क्रैपिंग की जा सकती है, थ्रेडिंग पे स्क्रैपिंग का कोई काम नहीं है क्योंकि थ्रेड के ऊपर screper नहीं लगाया जाता, नर्लिंग पार्ट के ऊपर भी screper नहीं लगाया जाता, लेकिन बुश बियरिंग में स्क्रैपिंग की जाती है। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा है कि कितने डिग्री के एंगल पर रखकर फ्लैट screper की स्क्रैपिंग की जा सकती है, यानी कि at what angle can scrap scraping be done with a flat scraper, यानी कि फ्लैट screper से हम कितने डिग्री के एंगल पे रख के हम स्क्रैपिंग किसी सरफेस को स्क्रैप कर सकते हैं। फिगर में आप देख सकते हैं इस प्रकार के स्क्रैपिंग की जाती है, तो हम कितने डिग्री के एंगल पे करेंगे, तो उसके लिए हम 25 से 30 डिग्री के एंगल पे करते हैं। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स, 25 से 30 डिग्री के एंगल पे हम फ्लैट screper से स्क्रैपिंग करते हैं।
इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन है, बियरिंग की स्क्रैपिंग के लिए हम किस screper का प्रयोग करेंगे, यानी कि which scrap will will we use of scraping the bearing, यानी कि बियरिंग की स्क्रैपिंग के लिए हम किस screper का यूज़ करेंगे। तो इम्पोर्टेंट क्या होता है कि बियरिंग पूछा गया इसमें, खाली बियरिंग, ये नहीं पूछा गया कि बड़े सतहों की बियरिंग। अगर बड़े सतहों की बियरिंग पूछा जाता तो उसके लिए हमेशा राउंड screper का यूज़ करते हैं, लेकिन इसमें बियरिंग पूछा गया तो बियरिंग के लिए हमेशा हाफ राउंड screper का यूज़ करते हैं। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कि हाफ राउंड screper का यूज़ करके हम बियरिंग की स्क्रैपिंग screper से हम स्क्रैपिंग कर सकते हैं। और बियरिंग screper को ही जो है हाफ राउंड screper भी कहते हैं और हाफ राउंड screper को ही बियरिंग screper भी कहते हैं। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारणतः screper से स्क्रैपिंग कितने एम mm तक की की जा सकती है? तो साधारणतः यानी कि generally up to how many M M the scraping can be done with a scraper, यानी कि screper से हम जनरली screper से हम कितने एम mm तक की स्क्रैपिंग कर सकते हैं। तो इसमें correct answer point one two M M हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा कि पॉइंट वन टू एम एम तक की हम जनरली यानी कि साधारणतः स्क्रैपिंग कर सकते हैं। तो इसमें करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जैसे कि हाफ राउंड screper को अन्य किस नाम से जाना जाता है? पहले भी ये मैंने आपको क्वेश्चन में बता चुका हूँ और थ्योरी में भी पढ़ा चुका हूँ। तो what is another name of the half round scraper? तो जो हाफ राउंड screper है उसका जो दूसरा नाम है यानी कि अन्य नाम है उसको बियरिंग screper के नाम से भी जाना जाता है। तो उसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कि हाफ राउंड screper को ही बियरिंग screper के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा गया screper के कटिंग एज की हार्डनेस कितनी रखी जाती है, यानी कि what is the hardness of the cutting edge of the scraper, यानी कि screper की हार्डनेस जो कटिंग एज की हार्डनेस होती है वो छप्पन से चौंसठ एच आर सी रखी जाती है। कितनी रखी जाती है? ऑप्शन ए इसमें करेक्ट आंसर है, यानी कि छप्पन से चौंसठ एच आर सी, याद रखना। कटिंग एज screper के कटिंग एज की हार्डनेस छप्पन से चौंसठ एच आर सी रखी जाती है। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि है कि स्क्रैपिंग के द्वारा कितने एम mm की परिशुद्धता में सरफेस को फिनिश किया जा सकता है। तो जो स्क्रैपिंग होता है उससे हम सरफेस को हमेशा पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री से पॉइंट ज़ीरो वन एम एम की शुद्धता में यानी कि परिशुद्धता में जो है फिनिश कर सकते हैं। यानी कि how many M M of precision precision can the surface be finished by scraping, यानी कि फिनिश कितने की शुद्धता में हम स्क्रैपिंग को परिशुद्धता में स्क्रैपिंग कर सकते हैं किसी सरफेस को। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे फ्रेंड्स, यह एक तेज धार वाले उपकरण के माध्यम से धातु के सतहों को से छोटे छोटे चिप्स को हटाने की प्रक्रिया इस उपकरण उपकरण को क्या नाम दिया जाता है, यानी कि क्या कहा जाता है। तो it is the purpose of remove very small chips from metal surface by means of a scrape edge tool. What is the tool called या कॉल्ड एज, यानी कि छोटे छोटे चिप्स के टुकड़े हटाने हैं हमें किस प्रक्रिया में, किसी प्रक्रिया में हमें छोटे छोटे चिप्स के टुकड़े हटाने, तो उसके लिए हम किस ऑपरेशन, किस चीज़ का यूज़ करेंगे। तो इस चीज़ के लिए हम हमेशा screper का यूज़ करते हैं, यानी कि हमें किसी सतह के से छोटे छोटे चिप्स के टुकड़े हटाने के लिए, धातु को हटाने के लिए, मेटल को रिमूव करने के लिए हम हमेशा screper का यूज़ करते हैं, यानी कि स्क्रैपिंग के द्वारा ही हम छोटे छोटे, बहुत ही छोटे छोटे टुकड़ों में हम चिप्स को निकालते हैं, तो उसके लिए हम screper का यूज़ करते हैं, यानी कि करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स इसमें। तो थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को अंत तक देखने के लिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, क्वेश्चन अच्छे लगे हो, थ्योरी अच्छी पढ़ाई हो मैंने, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और जो नेक्स्ट वीडियो रहेगी वो इससे भी बेहतरीन आने वाली है, वो भी इसी डिटेल के साथ रहेगी। हर चीज़, हर टॉपिक का डिटेल के साथ और क्वेश्चनों के साथ आपको वीडियो देखने को मिलेगी M Techno चैनल पे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो की अपडेट में।